Welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज हम जो टॉपिक लेकर आए हैं वो हमारा लाइफ साइंस से है, आपका बायोलॉजी से है, यानी परिसंचरण तंत्र। आपका जो टॉपिक है उसका नाम है परिसंचरण तंत्र, आपका सर्कुलर सिस्टम। चलिए इसके हम एमसीक्यू टाइप क्वेश्चनों को करेंगे, क्योंकि पेपर में केवल एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आएँगे, इसलिए हमने भी इसका जो पैटर्न रखा है करने का वो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन रखा है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एमसीक्यू टाइप क्वेश्चनों को। उससे पहले हमारा मोटिवेशन कोड जो रहेगा वो है हमारा समस्याओं का आना क्या है, किसी कार्य को करने के लिए आप तैयार हैं इसलिए समस्याएँ आपके सामने आ रही हैं। तो समस्याओं का आना कार्य को करने की प्रगति की तरफ ले जाता है, इसलिए उन्हें पॉजिटिव समझिए और उन पर अपने कार्य पर केवल फोकस कीजिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्योंकि ये भी एक समस्या है कि आयोग ने इतने प्रश्न गलत किए या इतने किए, तो वो तो आयोग का काम था, वो कर चुका। आपका काम था गोला भरना, आप भर चुके, तो उससे हमें बाहर निकल के अगले स्टेप की तरफ बढ़ना है। क्योंकि यूपी टेट भी यही करता है कि 10-15 क्वेश्चन गलत होते हैं, वो डेढ़ महीने तक चलते रहते हैं। तो उससे ना पढ़ के हमें क्या है कि समस्याओं का आना क्या दिखाता है कि आप कार्य कर रहे हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिए, ऐसी वाहिकाएँ जिनमें प्राय अशुद्ध रक्त, अशुद्ध रुधिर मंद गति से बहता है। याद रखिएगा कैसे बहता है, मंद गति से बहता है तथा कपाट पाए जाते हैं कहलाती हैं। तो इनमें अशुद्ध भी रक्त होता है और मंद गति से बहता है, याद रखना। तो वो हमारी होती हैं सिराएं। हृदय के कितने भाग होते हैं, तो ये सबको पता है कि चार भाग होते हैं। हृदय एक पतली झिल्ली की बनी दोहरी थैली से इस में क्या है स्थित रहता है, जिसे कहते हैं, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो इसे कहते हैं आपका पेरी, हाँ, आपका पेरिकोडियम। नेक्स्ट चलते हैं, हृदय कोष्ठ भीतर से एक बहुत चिकनी झिल्ली में आवृत रहता है जो कहलाती है, तो वो चिकनी जो झिल्ली है वो कहलाती है आपकी एंडोथीलियम। ठीक है, दोनों में अंतर समझिएगा, वो क्या है कि दोहरी थैली से स्थित इसमें स्थित है तो आपका पेरिगो पैर आपका है पेरिकार्डियम, और अगर पूछा जाए कि वो चिकनी झिल्ली में आवृत रहता है तो वो आपका है एंडोथीलियम। नेक्स्ट चलते हैं, हृदयवाहिनी या द्रव्य, वह द्रव्य है जो, तो जो का मतलब है इसमें कि जो क्या करता है उपयुक्त सभी, यानी हृदय की गति में सहायक होता है, हृदय को धक्कों या बाहरी आघातों से रक्षा रखता है, जो हृदय के ऊपर होता है द्रव्य, हृदय की दोहरी झिल्ली को तरल तथा गीला रखता है। तो उपयुक्त सभी क्या है इसमें, बिल्कुल राइट आंसर है।
हृदय आवरणी यानी हृदय को ढकने वाला। शरीर के प्रत्येक भाग में शुद्ध रुधिर पहुंचाती हैं, तो याद रखिएगा ये महाधमनी होती है। आपको सारी जो पोस्टर है या चित्र है या आपको जो इमेज है वो आपके telegram channel पर मिल जाएंगी। तो महाधमनी क्या है, हृदय की बिल्कुल शुरुआत में यहीं पर स्थित है। ये क्या करती है, शरीर के प्रत्येक भाग में शुद्ध रुधिर पहुंचाती है, वो हमारी है महाधमनी। रुधिर वाहिनी का प्रकार है, तो रुधिर वाहिनियों का प्रकार सभी है, क्योंकि कुछ सिराएं भी होती हैं, कोशिकाएं भी होती हैं और धमनियां भी होती हैं। साइनो एट्रियल नोड क्या है, तो वो जो है वो हमारा है, इस इसमें क्या है, हृदय के संकुचन, शिथिलन एवं आपका क्या होता है, विमोचन क्रिया का नियंत्रण होता है। यह दायां कालिंद में एक विशिष्ट स्थल केंद्र है। और बात करें यह हृदय के संकुचन को आपका निर्दिष्ट करने वाला विद्युत युक्त संवेग स्थल है। उपयुक्त सभी इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम हृदय तथा उसकी गति के विषय में ज्ञान प्राप्त किया है? तो वो हमारे हैं विलियम हार्वे ने, याद रखिएगा क्योंकि पीजीटी के लिए मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। एक वर्ष के बच्चे की हृदय स्पंदन की दर प्रति मिनट होती है, तो आप सबको पता ही है 120 बार। वे रुधिर वाहिनियाँ जो रुधिर को हृदय से विभिन्न अंगों की ओर शीघ्र झटके से ले जाती हैं कहलाती हैं, तो वो हमारी जो कहलाती हैं वो कहलाती हैं धमनियाँ। जो आपको बताते हैं ये PDF हर बार की तरह आपको telegram channel पर मिल जाएगी विद आंसर, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि PDF जो दी जाएगी उसके नीचे ही आपको आंसर भी दिए जाएंगे, यानी आंसर की दी जाएगी। परिसंचरण तंत्र का प्रमुख अंग है, तो जो प्रमुख अंग है आप सबको पता ही है वो हमारा हृदय, क्योंकि इसके बिना ये क्रिया संभव नहीं है। हृदय बना है तो आपका हृदय पेशियों द्वारा, ठीक है, हृदय बना है हृदय पेशियों द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं, रक्त में पाई जाने वाली शर्करा निम्नलिखित में से कौन सी है? तो वो हमारी है फ्रक्टोज, याद रखना। शर्करा यहाँ पे बताइए शर्करा का सरलतम रूप इनमें से कौन सा है, ये आप हमें ऑप्शन में या कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आपको फ्रक्टोज छोड़ दीजिएगा, ग्लूकोज, माल्टोज और सुक्रोज में थे बताना रक्त का मतलब शर्करा का सबसे सरलतम रूप कौन सा है जिसे धावक वगैरह लेते हैं आपके हिंट के लिए। वह कौन सी शिरा है जिसमें शुद्ध रक्त बहता है? तो वो हमारी शिरा होती है अल्मोनरी, आपकी शिरा होती है वो होती है पल्मोनरी, ठीक है। तो राइट आंसर इसमें क्या है, ए है। तो जो आपको जो PDF है वो हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। अभी हमने परिसंचरण तंत्र यानी आपका सर्कुलर सिस्टम को क्या करा है, कंप्लीट करा है। इसी तरह हम क्या करेंगे, लाइफ साइंस के छोटे छोटे पार्टों को कंप्लीट करते जाएंगे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन में। तो अब अभी तक के लिए बस धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और 15 अगस्त की यानी आपके सबको हार्दिक शुभकामनाएं।